फ्रेंड्स, मैं हूँ Dr. Uma Shree. मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मित्रों, आज मैं आपको एक बहुत ही खास बात बताने जा रही हूँ जो मैं बहुत महसूस करती हूँ काफ़ी समय से और शेयर करना चाहती थी। मुझे कुछ चरित्रों ने बेहद प्रभावित किया है और उन चरित्रों में से एक है द्रौपदी का चरित्र और मीरा का चरित्र। लेकिन मुझे लगता है इन चरित्रों के साथ हमारे साहित्यकार और हमारे जो कला मर्मज्ञ हैं न्याय नहीं कर पाए हैं। उनका चरित्र जितना उच्च धरातल पर टिका हुआ है वह निखर कर सामने नहीं आ पाया है। चाहे वो टीवी सीरियल हो, चाहे वो कुछ धर्म ग्रंथ हो, उनमें तो उनका चरित्र चित्रण किया गया है, लेकिन साहित्यकारों ने एक बहुत ही उच्च पराकाष्ठा पर जो उनका चरित्र पहुंचाना चाहिए था उससे मुझे थोड़ी शिकायत है, वो उस उच्च पराकाष्ठा तक नहीं पहुँच पाया है। पहले मैं बात करती हूँ द्रौपदी की। जब भी हम द्रौपदी की बात करते हैं तो कभी भी हम द्रौपदी जी नहीं बोलते, हम द्रौपदी द्रौपदी करते हैं और कभी भी हम द्रौपदी माता नहीं बोलते। क्यों? जब हम सीता माता बोलते हैं, राधा माता बोलते हैं, या हम बहुत से कैरेक्टर हैं जैसे रुक्मणी माता बोलते हैं, पार्वती माता बोलते हैं, तो <clears throat> हम मीरा को माँ नहीं बोलते, मीरा माता नहीं बोलते, राधा माता बोलते हैं, और हम द्रौपदी को भी माता नहीं बोलते। क्यों? अब मैं इसके लॉजिक की तो बात नहीं कर रही, लेकिन इस बारे में आप सोचना कि ऐसा क्यों नहीं हम करते। जब भी द्रौपदी की बात आती है तो एक यही बात लोग बोलते हैं कि पांच लोगों की वो पत्नी थी, पांच पांडवों की पत्नी थी। <clears throat> या फिर जो दूसरी बात द्रौपदी से जुड़ी हुई है वो उनके चीरहरण को लेकर जुड़ी हुई है। लेकिन मैं आपको बता दूं, द्रौपदी बहुत ही एक उच्च आदर्शों वाली महिला थी। द्रौपदी बहुत ही संस्कारी महिला थी। द्रौपदी ने विपरीत परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाला। जब उनको ये आदेश हुआ कि उन्हें पति के रूप में पांचों पांडवों को ग्रहण करना होगा, तो उन्होंने पांचों पांडवों को पति के रूप में स्वीकार किया और अपने एक बहुत बड़ी परीक्षा उन्होंने दी। इसके अलावा जब उनका भरी सभा में अपमान हुआ और उनके ही पतियों ने उन्हें दाव पर लगा दिया, तब श्री कृष्ण ने जब आकर उनकी लाज बचाई, तो वो सीन भी बहुत ही मुझे मार्मिक लगता है। मुझे लगता है कि एक स्त्री की इससे बड़ी परीक्षा क्या होगी जो द्रौपदी जी ने, द्रौपदी माता ने उस समय दी थी। तो हमें उनके जो जीवन के आदर्शवाद को ग्रहण करना चाहिए। दूसरा, उन्होंने जब अपने केश खोल दिए थे प्रतिज्ञा के चलते, जबकि उनका अपमान हुआ था और उन्होंने बिल्कुल प्रण ले लिया था कि वो अपने केश खुले रखेंगी, तो वो भी एक बहुत बड़ी बड़ा क्षण था उनके जीवन का, जब द्रौपदी माता ने उस क्षण को जिया होगा और प्रण किया होगा। तो वो कितनी स्ट्रांग लेडी थी जो कि बहुत मोटिवेशन देती है। तो मैं आपसे यही आग्रह करूंगी कि भारतीय चरित्रों चरित्र में कुछ ऐसे जो महिला पात्र हैं उनको आप उनके प्रति अपना दृष्टिकोण बदलिए और दूसरे एक नए सिरे से आप सोचने का प्रयास कीजिए। उनके पॉजिटिव एटीट्यूड को देखिए, आपकी विपरीत परिस्थितियों में भी हमारी जो भारत की स्त्रियाँ हैं, वो कितनी महान हैं और अपने आप को परिस्थिति के अनुसार किस रंग से वे अपने आप को ढालती हैं। तो जिस तरह से पार्वती माता, सीता माता सब हमारे लिए पूजनीय है, उसी तरह से द्रौपदी माता के बारे में भी या द्रौपदी के द्रौपदी जी के बारे में भी आप एक बार पुनर्विचार कीजिए। इसके अलावा जो मीरा हैं, मीरा एक उच्च कोटि की भक्त कवित्री थी, क्योंकि हिंदी साहित्य में जब सगुण भक्ति की बात होती है तब मीरा का नाम लिया जाता है। उन्हें कृष्ण मार्गी कवयित्री माना जाता है क्योंकि उन्होंने कृष्ण की भक्ति की थी। लेकिन उनका आप दूसरा स्वरूप भी देखिए, मेरे हिसाब से वो बहुत ही उच्च कोटि की संत थी। मीरा माता या मीरा जी उच्च कोटि की संत थी, क्योंकि उन्होंने अपने जो काव्य है उसमें सिंपल काव्य नहीं रचा है। आप उसकी गहराई में जाएँगे तो उसमें उन्होंने आध्यात्म को अभिव्यक्त किया है। वो ये कहती हैं कि पाँच रंग को पहनियो चोला, मतलब पाँच रंग जो हमारे जीवन के जो पंच तत्व हैं उनकी वे बात करती हैं, पंच विकारों की बात वे करती हैं। जैसे कि एक लाइन है जिसमें वे कहती हैं कि सूली ऊपर सेज पिया की, मतलब यहाँ पर परम तत्व की बात करती हैं कि परम तत्व को प्राप्त करना सहज नहीं है, उसके लिए बहुत ही गहरी आध्यात्मिक साधना की आवश्यकता होती है और उस तक कोई बिरले ही पहुँच पाते हैं। यहाँ पर वो कहती हैं। तो मीरा ने सब कुछ होते हुए, सारे भौतिक सुख सुविधा होते हुए मीरा ने बहुत ही साधारण तरीके से जीवन जीना स्वीकारा और स्वेच्छा से भगवान श्री कृष्ण को अपने पति के रूप में ग्रहण किया और अद्भुत भक्ति की प्रतीक हैं वो, और एक बहुत ही उच्च कोटि की संत कवयित्री थी। क्योंकि मीरा कोई ऐसी स्त्री नहीं थी जो कि राजमहल से घूम रही है और लोग उन कई बार उनको, जैसे उन्होंने खैर स्वयं अपने काव्य में कहा कि बावरी सी, तो उस तरह की महिला नहीं है। वो बहुत ही उच्च कोटि की एक आदर्शवादी, बहुत ही बुद्धिमत्ता से संपूर्ण महिला थी। तो ये दो स्त्रियाँ ऐसी है हमारे साहित्य में, हमारे समाज में, जिनके साथ पूरा न्याय नहीं हो पाया है। और द्रौपदी और मीरा, इन दोनों के बारे में आप एक बार वापस मूल्यांकन कीजिए और उनके प्रति अपनी श्रद्धा व्यक्त कीजिए, जितने कि हम अपने सभी देवी देवताओं के प्रति व्यक्त करते हैं। वे एक बहुत ही एक ऐतिहासिक पात्र है और उनके प्रति हमें अच्छा दृष्टिकोण रखना बहुत ही आवश्यक है और वो उससे हमारी भारतीय।